मोदी तो ये कह देंगे 600 पार, मोदी को सपना आता है क्या? कोई भविष्यवक्ता है? ये जो है ये चोरी करते हैं, लगभग इनकी जो 20% वोट तो चोरी की है। और दूसरा जो ईवीएम वाला मैटर है, ये ईवीएम मैटर में भी जो है इनके में कितनी बार गड़बड़ी मिली है, अब उसको कौन सही करे भाई? ये तो चोरी का है, जो सीना चोरी और चोरी। ये देश जो है ये अभी भूखमरी से निकला नहीं है। जो देश जो है सतासी करोड़ आदमी जो है पाँच पाँच किलो गेहूं खा रहा है, तो वो वहाँ का प्रधानमंत्री जो है दस हजार करोड़ के जहाज में घूम रहा है, झूठा। सारे सारे मास्टर हैं ये तो, ये तो सारे के सारे जो है इस तरीके से इन पे ये पढ़े लिखे लोग थोड़ी हैं, तो अनपढ़ लोग हैं भाई। परिवार तो किसान भी है, जिनके आगे कील लगा दी, जिनके जो है साढ़े सात सौ लोग तो यहाँ मर गए थे आंदोलन में, वो भी तो उसके परिवार के लोग हैं।
वो पूरे
कितनी ल-, ल-, बहन बेटियों का जो है बलात्कार हुआ है, ऐसे कितने ही केस है, वो, वो परिवार के वो भी तो हैं। चीन का तो आज तक नाम लिया हो तो आप बता दें, कोई भी जो ऑन रिकॉर्ड बता दे कोई आदमी कि मोदी ने जो चीन को ये बोला है कि हम चीन को जो है बर्बाद कर देंगे, हम चीन का, चीन हमें आग दिखाएगा तो हम उसको मुक्का दिखाएंगे। मोदी ने कहा हो तो बता दे, चीन से डरता है ये तो पाकिस्तान पाकिस्तान करता है।
नमस्कार, मैं Shrawan kumar, हमारे साथ हैं एडवोकेट सर। आज हम इनसे पूछेंगे।
दलबीर सिंह यादव,
आ, हमारे साथ दलवीर सिंह यादव एडवोकेट सर हैं। आज हम इनसे बातचीत करेंगे बहुजन समाज को लेकर। सर, आज आ, बहुजन समाज के एक बहुत बड़े चेहरे हैं।
हमारे इसमें कहना ये है कि हम लोग जो है bar association, supreme court, high court और पटना हाई कोर्ट के मतलब काफ़ी जो है देश के जो अच्छे अच्छे नामी ग्रामी वकील जो हैं वो आए हुए हैं और आगे के लिए जो है एक रूपरेखा बना रहे हैं कि <clears throat> जो बहुजन समाज पर जो अत्याचार जुल्म हो रहे हैं उसको जो है किस तरीके से जो है उसका जो है समाधान होना चाहिए।
सर, जो मान्यवर कांशीराम साहब थे वो पंजाब से निकले और उनकी जो राजनीतिक विचारधारा जी थी वो उत्तर प्रदेश में जाकर एक बहुत बड़े स्तर पर दिखती है। आ, सारे वकील लोग आए, इसके लिए शुक्रिया। और सर, ये जो मतलब S C S T O B C की बात की जा रही है, उनकी जो हक और हकूक की बात की जा रही है, उस पर आप क्या कहना है?
उसमें हमारा ये कहना है कि जो सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस हैं वो अट्ठाईस जज में से जो है वो लगभग जो है 95% जो है एक ही जाति के वो कॉलेजियम सिस्टम से जज हैं। उसका हम लोग जो है पुरजोर विरोध करेंगे। जो ये भ्रांति फैल रही है नहीं, इसको भी हम दूर करने के मूड में हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो सबसे बड़ी पावर है। नहीं, सबसे बड़ी पावर पार्लियामेंट है और हमारा भारत का संविधान है। सुप्रीम कोर्ट पावरफुल नहीं है इतनी। सुप्रीम कोर्ट जो चलती है वो सब संविधान से चलती है और संसद जो है इसकी जो सर्वोपरि है। लेकिन यहाँ जो है ये भ्रांति इसलिए फैला रखी है कि जो न्याय व्यवस्था है उससे जो जितने भी हमारे मुकदमे जो आते हैं नीचे से जो है बहुजन समाज के, उनको जो है ये इस तरीके से कह, कह देते हैं, डरा देते हैं सबको कि सुप्रीम कोर्ट जो है सर्वोपरि है, जो मुकदमा है यहाँ आता है वो सब जो है सबसे जो है ये जो है उच्च अदालत है, इसके खिलाफ बोलना नहीं चाहिए। आज जो है सारे जजी जो है, कुछ जज भी हैं इसमें, कुछ एडवोकेट भी हैं, वो सुप्रीम कोर्ट का जो है इसमें विरोध कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट कोर्ट जो है हमारे साथ भेदभाव कर रही है।
क्या यहाँ पे जितने भी एडवोकेट और जज लोग आए हैं, क्या इन लोगों के कहने से कॉलेजियम सिस्टम को हटाया जा सकता है?
देखिए, इसका एक समाधान ये है कि नीचे से जनता की आवाज़ जो है वो पार्लियामेंट को जाएगी। जो अपने जो ये नेता हैं, जो राजनीतिक दलों के जो बड़े बड़े नेता उनसे कहा जाएगा कि वोट आपको देते हैं हम, और जुडिशरी जो है हमारे साथ जो नाइंसाफ़ी करती है, तो आप लोग इस पर बंदिश लगाइए और इसको जो है कार्यपालक के अधिकार क्षेत्र में लाइए, जिससे जो है इनकी जो है नियुक्ति जो है वो कार्य कार्यपालक करें।
सर, जो पार्लियामेंट की बात करें तो उसमें तो S C S T O B C की भागीदारी हो चुकी है कहीं ना कहीं।
नहीं, जुडिशरी में नहीं है,
नहीं, जुडिशरी में नहीं है, लेकिन राजनीतिक पार्टियों का उनका विकास हो।
राजनीतिक पार्टियों में निश्चित है, मैं कह रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। राजनीतिक पार्टी में क्या है, पचास लाख पद जो हैं वो सरकारी खाली हैं, सरकार के जो है यहाँ खाली हैं पचास लाख पद, और वो ज़्यादातर जो है उसमें नब्बे परसेंट जो एससी और ओबीसी के पद हैं जो उनको भरा नहीं जा रहा है और उनके साथ जो नाइंसाफ़ी कर रही है। यदि सुप्रीम कोर्ट जो है वाकई ही जो है इन, इंसाफ करने वाली होती तो गवर्नमेंट को ये आदेश कर देती कि आप इनके पदों को भरिए।
सुप्रीम कोर्ट का एक ऐतिहासिक फैसला आया है इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर, उस पर आप क्या कहना चाहते हैं?
इसमें तो ये है कि चंदा लो और धंधा दो,
तो ये तो संवैधानिक था ना सर, ये तो संवैधानिक था, संविधान में इसका बाकायदा आ, आ, वो कहते हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर बनाया गया था।
है? नहीं, ऐसा है। इन लोगों ने जो है, जो एक एक कंपनियां हैं, एक एक कंपनियों में बीस बीस तीस तीस हज़ार जो इन्होंने जो है वो बॉन्ड ले रखे हैं, और लेना चाहिए तो कंपनी का उसमें जो है बाउंडेशन है कि इतना जो है आप ले सकते हैं, लेकिन इन्होंने जो है दो दो सौ तीन तीन सौ करोड़ जिनको धंधा दिया जा रहा है ना, चंदा दो और धंधा लो,
इसमें इलेक्ट्रो नहीं सर, इसमें इलेक्ट्रल बॉन्ड की बात की जाए, जो कंपनियां घाटा में है वो भी चंदा दी हैं।
वो चंदा इसलिए दिए हैं कि जिससे जो है हमारा जो बिजनेस है ये इसको जो है प्रो करें। इन्हें क्या जरूरत पड़ी जिसको घाटा आ रहा है, जिसको तो आपको मुझको घाटा आएगा, क्या मैं किसी को चंदा दे दूंगा, अपने बच्चों को पालूंगा? वो इसलिए है कि जो है ये जो है हम इनको चंदा देंगे, हमको धंधा देंगे, ये तो साफ सीधा है।
तो क्या सर, क्या सर इस बार देश का जो 2024 का चुनाव है, लोकसभा का चुनाव, इसमें आप क्या कहना चाहेंगे?
इस पे ये जो है ये मुद्दा रहेगा, ये मुद्दा जो खड़ा हुआ है ना, हाँ इलेक्ट्रल बॉन्ड का भी मुद्दा बिल्कुल आएगा, बिल्कुल आएगा।
इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर ज़्यादा प्रभाव में आएगा,
ये चंदा चंदा दो और धंधा लो, ये एक नारा बनेगा, और एक यही नारा नहीं बनेगा।
लेकिन इससे पहले तो मोदी
नारा ये भी बनेगा, जो किसान जो है उसी दिन से जो है उस पर बैठा है, धरने पे बैठा है। पंजाब का किसान वहाँ रोक रखा है, उसके कील लगा रखी हैं। एमएसपी जो है आज तक जो है उस उस पर टेलीविज़न पर बोल करके आज तक एमएसपी जो है वो नहीं दी गई है। बेरोज़गारी जो है इतनी चरम पर है कि ये समझिए कि आप जो है अब तो आप दिल्ली में हैं, जो आप देहात में जाएंगे तो लड़के जो हैं ऐसे ही जो है शराब पीते हुए घूमते आपको मिलेंगे, हज़ारों की संख्या में मिलेंगे ऐसे ही।
एमएसपी सरकार नहीं दे रही है, लेकिन देश में जो बाहरी लोग आए हुए हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे, उनको नागरिकता दे रही है, उनको इस देश का नागरिक बना रही है। तो एमएसपी बढ़ा है कि नागरिकता बढ़ा है?
देखिए भैया, किसान को एमएसपी बढ़ा है और जिसको ज़रूरत है उसकी जो है सीएए की, उसको वो जो है, हमें तो एमएसपी एमएसपी ज़रूरी है। हमारी गन्ने का रेट जो है ना, गन्ने का रेट 360 अब हुआ है और पंजाब में गन्ने का रेट जो है 400 है, साढ़े चार सौ जो है महाराष्ट्र में है, तो यानी यूपी में सौ रुपये गन्ने का रेट कम मिल रहा है। एमएसपी पर आप देखेंगे सब्जियां जो बिक्री पड़ी हैं, जब सीजन आता है कई बार सब्जियां जो आप देखे होंगे कि रोडों पर पड़े हैं, टमाटर रोडों पर पड़े हैं, आपका घिया रो, रो, रोडों पर पड़ा है, आपके जो आलू जो है नहीं, आलू रोडों पर पड़ा मिला है, क्योंकि रेट जो है एमएसपी होगी, माने पंद्रह रुपये किलो का है, उससे नीचे कोई लेगा नहीं, तो हमें जो है फिर हमें हम देख के बोलेंगे अपना आलू।
इस इस बार इस बार मोदी जी कह रहे हैं 400 पार, इस पर क्या आप कहेंगे?
मोदी तो ये कह देंगे 600 पार, अब, अब मोदी से क्या लेना देना कैसे?
नहीं, देश में इतनी सीटें नहीं है, 545 देशों पर पूरे
हाँ तो 600 कह देगा, उसमें कोई जोर नहीं पड़ता है यार। मुझे
600 सीट ही नहीं है।
अरे यार वो कह सकता है, उसे कोई दिक्कत थोड़ी हो रही है। 400 पार क्या मोदी को सपना आता है क्या? कोई भविष्य वक्ता है मोदी?
नहीं, पिछली
क्या चीज़ है कोई है
पिछली बार वो कहे थे 300 पार, तो 300 पार आए थे।
भाई? जैसे नौकरियों की चोरी की जाती है, इसी टाइप से जो है आप ये देखेंगे कि किसी को 200 वोटों से हरा दिया तो किसी को 150 वोटों से हरा दिया, किसी को 4000 वोटों से, किसी को 10000 वोटों से। ये जो है ये चोरी करते हैं, लगभग इनकी जो 20% वोट तो चोरी की हैं। और दूसरा जो ईवीएम वाला मैटर है, ये ईवीएम मैटर में भी जो है इनके में कितनी बार गड़बड़ी मिली है, जो उनका टोटल मिलाया गया है तो कितनी बार जो बीस बीस तीस तीस हज़ार वोटों का जो डिफरेंस मिला है, अब उसको कौन सही करे भाई? ये तो चोरी का है, ये तो सीना चोरी और चोरी।
आप मोदी जी को चोर कह रहे हैं?
हाँ चोर कह रहे हैं मोदी चोर।
मोदी जी देश के संवैधानिक पद सबसे ऊपर देश के प्रधानमंत्री हैं और आप देश के प्रधानमंत्री को चोर कह रहे हैं।
तो फिर प्रधानमंत्री तो पाकिस्तान के चोर है, तो कितने जो पूरे वर्ल्ड में जो मैं आपको गिना दूं तो बीसों बीसों प्रधानमंत्री चोर है।
नहीं, आप आप देश के प्रधानमंत्री को चोर कह रहे हैं।
चोरी करते हैं यार। एक बताइए, ये देश जो है ये अभी भुखमरी से निकला नहीं है। जो देश जो है सतासी करोड़ आदमी जो है पाँच पाँच किलो गेहूं खा रहा है, तो वो वहाँ का प्रधानमंत्री जो है दस हज़ार करोड़ के जहाज में घूम रहा है। वहाँ का प्रधानमंत्री जो सुबह से शाम तक इतने बेटर बढ़िया बढ़िया कोट जो कई के हज़ार के कोट पहनता है। अरे अभी तो भुखमरी है। उसको देखो लाल बहादुर शास्त्री को, उसका कुर्ता फटा हुआ था। चौधरी चरण सिंह जो पंगत में बैठ कर खाते थे, उनमें दो दो तीन तीन जोड़ी।
मोदी जी चाय बेच कर आए हैं, इतने निचले तबके से वो आए हैं, उनकी
भैया जब तो जब उन्नीस सौ उन्नीस सौ बहत्तर में चाय बेची है ना, उस समय बड़ोदरा स्टेशन ही नहीं था। झूठा है, झूठा है, झूठा है।
वो ऐसे हवा में कहते हैं कि हम चाय बेच के आए हैं।
बड़ोदरा स्टेशन नहीं था। उसने तो है कभी तो आठवीं पास बताया अपने को, और कभी जो है जो है अब अब बता रहा है कि एम ए कर लिया मैंने तो।
नहीं, वो राजनीति
उसके साथ का कोई भी आज तक टीचर नहीं मिला, उसके साथ का कोई भी जो है आज तक जो है स्टूडेंट नहीं मिला कि उसके साथ पढ़े।
अमित शाह भी उनकी डिग्री दिखाते हैं।
अमित शाह, हाँ तो अमित शाह भी ऐसे ही होंगे। ये तो सारे के सारे मास्टर हैं, ये तो ये तो सारे के सारे जो है इस तरीके से इन पर ये पढ़े लिखे लोग थोड़ी हैं, तो अनपढ़ लोग हैं भाई।
वो पूरे देश 140 करोड़ की आबादी को अपना परिवार बता रहे हैं और आप उनको इस तरह से टीका टिप्पणी कर रहे हैं।
देखिए परिवार तो किसान भी है, जिनके आगे कील लगा दी, जिनके जो है साढ़े सात सौ लोग तो यहाँ मर गए थे आंदोलन में, वो भी तो उसके परिवार के लोग हैं। कितनी बहन बेटियों का जो है बलात्कार हुआ है, आपने देखा उसमें हाथरस वाली लड़की जो है वो वो बेचारी जिंदा जला दी। ऐसे कितने ही केस हैं, वो वो परिवार के वो भी तो हैं।
तो ये रामपुर की जो घटना,
ऐसे काम कर सकता है कोई आदमी? यदि मैं ये कहूँगा आप मेरे परिवार के हैं तो मैं आपके साथ को नाइंसाफ़ी कर सकता हूँ क्या? नहीं कर सकता। ये सब झूठ मूठ का जाल है। मेरा परिवार है, मेरा परिवार तो किसान भी है भाई। किसान साठ परसेंट किसान है, दीजिए उसको एमएसपी, दीजिए उसको फसल का मूल्य। आपने जो यूरिया का जो कट्टा है वो साला पहले पचास पचास क्या नाम जो है पाँच सौ का आता था, नहीं दो सौ दो सौ यानी उसकी भर्ती जो थी पचास किलो की थी, उसके बाद फिर पैंतालीस करी, अब चालीस का चालीस की भर्ती कर दी, और रेट वो का वही है दो सौ सत्तर।
मोदी जी कहते हैं कि अगर एमएसपी लागू हुआ तो देश में जो मजदूर वर्ग है आ, उनको खाना तक नहीं मिलेगा, बहुत महंगा राशन हो जाएगा।
तो इसका मतलब तो आप फिर सरकार ये कहे कि हम नहीं खिला रहे हैं, किसान खिला रहा है, तो इसका श्रेय जो है किसान को जाना चाहिए कि भाई किसान जो है वो इनको अनाज देता है फ्री में।
नहीं, वो तो
भाई बताइए, आप दस की चीज़ को जो है आज आप जो है परचेज कर रहे हैं चार में, और उसको आप जो भंडारा लगा रहे हैं। अब मेरा तो जो है जो मैं खेत में कर रहा हूँ पैदा, मुझे तो उसका जो है लागत मूल्य भी नहीं मिल रहा है।
मेरा आलू जो है वो बिखरा पड़ा है, मैं तो दो रुपये का कोई नहीं पूछता उसको। गन्ने का रेट है, गन्ने का रेट तीन सौ साठ अब किया है, और दूसरे स्टेटों में जो है नब्बे रुपये का डिफरेंस है उसमें। आपका आपका गेहूँ है, गेहूँ कम से कम भी जो उसमें जो लागत आती है, लागत से भी जो है बीस परसेंट जो है वो लागत जो है बीस परसेंट ओवर हो रही है।
तो क्या किसानों का आंदोलन जारी रहेगा?
भाई किसान का आंदोलन यही नहीं हो रहा है, आप सोच रहे हैं पंजाब में हो रहा है, आपका जो है मध्य प्रदेश में भी उसमें बैठे हैं, भोपाल में, कर्नाटक में बैठे हैं, कितने स्टेटों में किसान बैठा, कोई सुनने वाला नहीं है। आपने कभी जीवन में सपने में ये सुना कि तेरह तेरह महीने जो है आंदोलन चलेगा? क्या मतलब है? आप आइए बीच में किसानों की बात करिए, भाई इस तरह के मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, निपटाइए सॉर्ट आउट। क्यों बैठाते हो किसानों को, क्यों मजदूरों को बैठाते हो? भाई मजदूर की जो मजदूरी है आपने देखा हो कितना उसको मिलता है बेचारे को, मिनिमम वेजेज कितना है, क्या बढ़ाया उसको? हर आदमी की ज़रूरत इतनी है कम से कम भी चालीस हज़ार रुपया तो उसको मिलना ही चाहिए मिनिमम, सबको मिलना चाहिए मजदूर को, क्योंकि मजदूर के बच्चे भी पढ़ते हैं, मजदूर कपड़ा भी पहनता है, मजदूर जो है सारे काम जो है जो बड़ा आदमी करता है वो सारे मजदूर भी करता है, तो बड़े आदमी को पैसा क्यों है?
किसान किसान के खातों में दो दो हज़ार रुपये प्रति चार महीने पे चले जाते हैं।
भाई जो किसान को दिया जा रहा है, जो भी पैसा किसान को दिया जाता है, आप ये मानिए कि उसकी जेब से जो उससे तीन गुना निकाल लिया जाता है। हमें हमें आप लोन मत दीजिए, मोदी के यहाँ से जो है ये है कि आप लोन लीजिए, किसानों को उत्साहित करते हैं, आप लोन लीजिए, आप चार परसेंट पे लीजिए, आप छः परसेंट लोन नहीं लेंगे किसान। किसान को उनका जो है लागत मूल्य दे दीजिए, उनका फसल का जो लागत जो होती है वो जो सीटू जो है जो आयोग का जो वो है कमीशन की रिपोर्ट जो है वो दे दीजिए, बात ख़त्म हो जाएगी।
आज किसान और ये जवान की बात हुई, आज
अब जवानों का देखिए, जवानों का जो चार साल की जो भर्ती की है भाई, उनकी शादियाँ नहीं हो रही बच्चों की।
अग्निवीर योजना,
अग्निवीर योजना क्या होती है? अग्निवीर योजना मिलिट्री को खा मिलिट्री को मिलिट्री
उसमें रोजगार दिया जाता है। अग्निवीर योजना योजना एक रोजगार है।
अच्छा चार साल में फिर क्या?
वो देश का जो लोग जो नौजवान देश की सीमा पर जा रहा है, देश का सुरक्षा कर रहा है, देश का आ, वो थी उसको एक रोजगार के रूप में देखा जा रहा है।
<clears throat> देखिए मेरे परिवार में से कई लोग जो हैं फौज में हैं, वो ये बता रहे हैं कि चार साल में तो जो है ना उसमें टैंक में गोला दागने नहीं आते हैं। चार साल की तो ट्रेनिंग जो है ना, जो मिसाइल है या गोला दागने हैं या बड़े बड़े वेपन चलाने जो होते हैं ना, वो चार साल में सीखा नहीं जाता है।
ये केवल जो नामचार का किया है, जो अब नौ महीने की ट्रेनिंग दी है, उसके बाद में जो कई कई साल की ट्रेनिंग होती है, तब जा कर के जो है आपको जो है वो टैंक दिए जाएंगे, तब आपको जो मिसाइल चलाने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। चार साल में क्या कर लेगा? तो फौज बर्बाद कर दी इसने, इसने फौज बर्बाद कर दी। और अभी बता नहीं रहे हैं, जो सर्वे आया है, जो वहाँ के जो जो चीन का हिंदुस्तान का बॉर्डर है, वो बता रहे हैं कि काफ़ी उसमें जो है चीन जो है आगे बढ़ गया है। लेकिन ये जो है ये झूठ बोल रहे हैं कि चीन जो है वो वहीं का वहीं है। जो
ये कहते हैं कि पूरे विश्व में डंका बजता है, मोदी से चीन थर थर कांपता है।
चीन का तो आज तक नाम लिया हो तो आप बता दें, कोई भी जो ऑन रिकॉर्ड बता दे कोई आदमी कि मोदी ने जो चीन को ये बोला है कि हम चीन को जो है बर्बाद कर देंगे, हम चीन का, चीन हमें आग दिखाएगा तो हम उसको मुक्का दिखाएंगे। मोदी ने कहा हो तो बता दे, चीन से डरता है ये तो पाकिस्तान पाकिस्तान करता है।
जो बहुजन समाज के लोग हैं असल में, उनको इस देश का जो देश के जल जंगल जमीन है उसमें हिस्सेदारी मिलेगी कब तक?
भाई ये सरकार की इच्छा शक्ति के ऊपर है।
क्योंकि धरातल पर सर, धरातल पर जाने के बाद न उनके पास खेत है, न खलिहान है, न घर है, न शिक्षा है, न नौकरी है। उस पर बताइए कब उनको ये अधिकार मिलेगा?
हम आपको ये बताएं, जब देश आज़ाद हुआ है तो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो अंग्रेज का शासन था यहाँ, और जितनी भी प्रॉपर्टी है, धन धरती जितना भी था, मकान दुकान सब जो भी है देश की, वो अंग्रेज़ों की थी। इनको ज़मीन में डिवाइडेशन तभी कर देना चाहिए था। छत्तीस करोड़ की आबादी सबको देते। इनकी नीयत कहाँ, इन्होंने क्या काम किया है? जो वनवासी बोलते हैं ना जिनको, वनवासी जो है वो साढ़े सात परसेंट के आसपास हैं जो वनों में रहते हैं, जो लोग हैं, क्या नाम है उनका, आदिवासी लोग, उनकी ज़मीन छीन छीन करके उसमें प्लॉट काटे।
जी। आदिवासी।
प्लॉट यहाँ तो काटते हैं जैसे मान लो दस बाई पंद्रह का, इन्होंने काटा है दस किलोमीटर न्यू है तो पंद्रह किलोमीटर न्यू है, इतने बड़े बड़े प्लॉट काटे हैं। आप जाकर देखिए उसमें रूरकेला में देखिए, दुर्गापुर में देखिए, झारखंड में जाकर देखिए, टाटा नगर में जाकर देखिए, कई कई किलोमीटर के प्लॉट उनमें काट दिए। और वो ये कह दिया, पहले पहले इन्होंने क्या काम किया, पहले उसको वन घोषित किया, ग्राम समाज की ज़मीन घोषित कर दी सबको, जितना भी वहाँ आदिवासी रहता था वो डिस्पोजेस किया और फिर उसमें प्लॉट काट दिया। अरे आदिवासियों की ज़मीन तो वो सारी आदिवासियों की थी, जो उस पर रह रहा उसी को तो थी भाई। वो तो उसके बाद में, उसके बाद में इन्होंने जो है उसको ग्राम समाज किया है, वन क्षेत्र किया है, और वन क्षेत्र में प्लॉट काट दिए।
शुक्रिया सर। तो अभी हमारे साथ एडवोकेट सर थे। इस पूरे बातचीत पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। शुक्रिया।